Hello everyone, welcome to Vidya Trans. दोस्तों, इस लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं सीक्वेंसर इंस्ट्रक्शन के बारे में। तो ये लेक्चर काफ़ी इम्पोर्टेंट है और ये इंस्ट्रक्शन आपका एडवांस लेवल इंस्ट्रक्शन में आता है। ये इंस्ट्रक्शन भले ही एडवांस लेवल इंस्ट्रक्शन में आता हो, लेकिन ये कई सारे कॉम्प्लिकेटेड प्रोग्राम्स को बहुत ईजी बना देता है। अभी हम लोग इसके एग्जांपल्स देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको कोर्स कंटेंट दिखा देता हूँ कि क्या-क्या इस कोर्स में रहने वाला है इस क्लास में। तो सबसे पहले देखते हैं वाई वी यूज़ इट, कि किस तरह के टास्क को ये आसान बनाता है सीक्वेंसर इंस्ट्रक्शन। फिर उसके बाद हम देखेंगे बेसिक कॉन्सेप्ट। तो इसमें कई सारे बेसिक कॉन्सेप्ट आपके इन्वॉल्व रहते हैं, जैसे file, mask, destination, control, length, position, इन सब के बारे में इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा। थर्ड रहता है how we use sequencer instruction in PLC ladder. ठीक है, पीएलसी लैडर में हम लोग इस इंस्ट्रक्शन का कैसे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले एक हम लोग टास्क ले लेते हैं। इस टास्क में देखिए क्या है। इस टास्क में आपसे बोला है कि आपके पास एक पुश बटन है, एक पुश बटन है और इस पुश बटन को जब आप प्रेस करते हो, ये आपके पास एक पुश बटन है, इसको स्विच की जगह यहाँ पर पुश बटन आप कर लीजिएगा। तो एक आपके पास पुश बटन है और इसको आप जैसे ही प्रेस करके रिलीज़ करते हो, मतलब आप ज़ीरो वन ज़ीरो जाते हो, मतलब अभी ऑफ है, फिर ऑन करते हो और फिर छोड़ देते हो। इस दौरान क्या होता है, जैसे ही आप एक पुश बटन को प्रेस करके छोड़ते हो तो आपकी मोटर वन जो है वो ऑन हो जाती है, मोटर टू जो होती है वो ऑफ हो जाती है और मोटर थ्री जो होती है वो ऑन हो जाती है। वन मतलब क्या है, वन मतलब यहाँ पर ऑन और ज़ीरो मतलब ऑफ है। ठीक है, अब क्या करते हो आप, अगर सेम पुश बटन को फिर दोबारा से प्रेस करते हो, पहली बार आपने प्रेस किया तो ये वाली चीज़ें हो गई वन ज़ीरो वन, सेकंड बार आपने प्रेस किया तो क्या हो गया ज़ीरो वन ज़ीरो, मतलब मोटर वन आपकी ऑफ रही, मोटर टू ऑन हो गई और मोटर थ्री आपकी ऑफ रह गई। थर्ड बार आपने प्रेस किया तो आपकी तीनों मोटर ऑन हो गई। फोर्थ बार आपने प्रेस किया तो आपकी दो मोटर ऑन हुई और तीसरी मोटर ऑफ हुई, और यही कंडीशन चलती रही। मतलब आप अगर पांचवी बार प्रेस करोगे तो फिर से लौट के आप नंबर वन पे आ जाओगे, मतलब नंबर वन पे जो चीज़ हो रही थी वो होती रहेगी। नंबर वन पे क्या हो रहा था, मोटर वन और मोटर थ्री ऑन थी, मोटर टू ऑफ थी। तो ये सीक्वेंस में चलता रहना चाहिए। ठीक है, पाँचवीं, छठवीं, सातवीं, आठवीं बार, फिर नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं बार, तो ये एक सीक्वेंस में चलता रहना चाहिए। जब भी इस तरह के टास्क आपके पास आते हैं कि सीक्वेंस में आपको टास्क कराते रहना पड़ता है, तो आप इस सीक्वेंसर इंस्ट्रक्शन का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो पहला पॉइंट आपको पता चल गया, जब भी आपको सीक्वेंस में मतलब रिपीटेड टास्क, रिपीटेड टास्क कराता रहना पड़ता है तो आप इसका यूज़ करते हैं। सेकंड चीज़, जब आपके पास कई सारे आउटपुट हों, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो ये मोटर वन है, मोटर टू है, मोटर थ्री है, और इनके बीच में आप स्विचिंग करते रह रहे हो कि कभी मोटर वन ऑन है, कभी मोटर टू ऑन है, कभी तीनों मोटर ऑन है, है ना, कभी मोटर वन टू ऑन है, दोनों ऑन है और ये ऑफ है। तो जब आप इन दोनों के इन जो आपके आउटपुट्स हैं उनके बीच में आप स्विचिंग करते रहते हो तब आप इसका यूज़ कर सकते हो। ठीक है, इसका अगर एक एग्जाम्पल हम लोग देखें तो आपने देखा होगा वॉशिंग मशीन का प्रोग्राम। ठीक है, वॉशिंग मशीन का जब प्रोग्राम देखते थे तो आप देखते हो कि हमारे पास मान लीजिए दो आउटपुट हैं, आउटपुट वन और आउटपुट टू। ये आउटपुट वन जो है ये वाटर इनलेट का आउटपुट है और ये आउटपुट टू जो है वो आपका सरफ इनलेट का है। तो इन दोनों के बीच में स्विचिंग चलती रहती है कि नहीं, कि पहले कभी पानी गिरता है, सरफ नहीं गिरता, कभी आपका पानी नहीं गिरता, सरफ गिरता है, है ना, वॉशिंग मशीन में, कभी दोनों गिरेंगे। तो क्या है, ये दो आउटपुट हैं और इनके बीच में स्विचिंग चलती रहती है, कभी वन ज़ीरो, कभी ज़ीरो वन, कभी वन वन, आप इस तरह से इसको फॉलो करते हो। ठीक है, तो जब भी इस तरह के टास्क आते हैं तो आप सीक्वेंसर इंस्ट्रक्शन का इस्तेमाल करते हो। I hope इतना आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम देखेंगे कि इसका यूज़ कैसे होता है, क्या हम इसका यूज़ करते हैं। तो अब देखिए, यही टास्क अगर मुझे सिंपल सिंपल लैडर लॉजिक से कराना होता तो मैं एक एक आउटपुट को ऑन करता, क्योंकि ये बेसिकली क्या है, ये है आपका O colon zero slash zero. अगर हम RSLogix 500 की बात करें तो O colon zero slash one, ये क्या है, O colon zero slash two, ये आपका एक इनपुट हो गया I colon zero slash zero. तो इन एक एक बिट को आप ऑन कराते रह जाते अगर आप लैडर लॉजिक से इसको करते, सारे ऑपरेशन आपको परफॉर्म कराने पड़ते सिंगल सिंगल बिट करके। तो इन्होंने क्या इसका प्रोसीजर रखा नेक्स्ट, इन्होंने ये रखा क्यों ना मैं एक फाइल बना लूं, क्यों ना मैं एक फाइल बना लूं और जो डेटा मुझे चाहिए वो इस फाइल में लोड कर दूं। जैसे मुझे क्या चाहिए था, 101 चाहिए, 010 चाहिए, 111 चाहिए और 110 चाहिए। ये क्या है बेसिकली, ये आपका यही है 101, One zero one, zero one zero, one one one, one one zero. ये मैंने क्या किया, ये मैंने एक अलग से फाइल में लोड कर दिया और मैंने ये सिस्टम बनाया कि भाई क्यों ना मैं एक ऐसा सिस्टम करूं कि ये पूरा डेटा जो मुझे आउटपुट पे दर्शाना है वो एक मैं फाइल में स्टोर कर लूं और जब मैं बटन प्रेस करूं तो ये डेटा डायरेक्ट उठ के मेरा आउटपुट पे चला जाए, मुझे एक एक बिट ना बदलनी पड़े, ये पूरा डेटा उठ के मेरा आउटपुट पे चला जाए। तो इन्होंने इसका ऐसा सिस्टम बना दिया, ऐसा सिस्टम बना दिया कि इसमें क्या करते हो आप, सबसे पहले एक फाइल बना लेते हो, फाइल में आप एड्रेस दे देते हो और इस तरह से आपकी फाइल बन जाती है। यहाँ पे आप क्या करते हो, डेटा डाल देते हो जो आपको चाहिए होता है। तो यहाँ पे इन्होंने डेटा डाल दिया जो इनको चाहिए और उस हिसाब से फिर एक बटन कनेक्ट करते हैं हम लोग इंस्ट्रक्शन के साथ, और उस बटन को जब प्रेस करते हैं तो ये डेटा उठ के आपके आउटपुट पे डायरेक्ट मूव कर जाता है। तो ज़ीरो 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 की जगह क्या हो जाता है, वन ज़ीरो वन। अब इस चीज़ को आप एक बार ध्यान से देखिए, ये है क्या? ये दोस्तों आपका है वन वर्ड। कंप्यूटर की भाषा में बोले तो इसको बोलते हैं हम लोग वन वर्ड। ये कोई मामूली चीज़ नहीं है, इसमें सोलह आउटपुट हैं, ज़ीरो से लेके पंद्रह तक, और एक एक बिट एक एक आउटपुट को दर्शाता है, है ना। एक एक बिट जो है एक एक आउटपुट को दर्शाता है, और एक एक बिट में ये पावर होती है कि ये आउटपुट को ऑन या ऑफ कर सके। ये अभी ज़ीरो है, इसका मतलब क्या है, इससे कनेक्ट जो आउटपुट है हार्डवेयर पे वो अभी ऑफ है। अगर ये वन हो जाएगा तो इससे कनेक्ट जो आउटपुट है हार्डवेयर पर वो ऑन हो जाएगा। अब इसको अगर मैं हार्डवेयर के टर्म में बनाऊं तो हार्डवेयर इस तरह से कुछ दिखेगा आपका, इस तरह से आपका हार्डवेयर दिखने वाला है, और इस हार्डवेयर पे आपके पॉइंट्स होंगे वन टू थ्री, और इस तरह से आपके सिक्सटीन पॉइंट्स होंगे। अगर ये मैं सिक्सटीन मॉड्यूल का सिक्सटीन पॉइंट का मैं आउटपुट मॉड्यूल लूँ तो, है ना, और हर एक पॉइंट पर आपका एक आउटपुट कनेक्ट हो सकता है। जैसे यहाँ से आपकी मोटर वन कनेक्ट हो सकती है, यहाँ से आपकी मोटर टू कनेक्ट हो सकती है, और यहाँ से आपकी मोटर थ्री कनेक्ट हो सकती है। क्लियर? तो आपकी motor one, motor two, motor three यहाँ से कनेक्ट हो सकती है। और इन पॉइंट्स का, ये तो हार्डवेयर पॉइंट्स हैं, और इन पॉइंट्स का कुछ एड्रेस है जो कि आपके पीएलसी में होता है। तो वो एड्रेस क्या है, ओ कोलन ज़ीरो स्लैश ज़ीरो, ये पहला पॉइंट है तो इसका एड्रेस क्या है, O colon zero slash zero. ये दूसरा पॉइंट है तो इसका एड्रेस क्या है, O colon zero slash one. और इसी तरह से जो आपका पंद्रहवां एड्रेस होगा उसका क्या होगा, O colon zero slash fifteen. सोलहवां जो एड्रेस होगा ज़ीरो से लेके सिक्सटीन तक जाता है, फिफ्टीन तक जाता है, तो ज़ीरो से लेके फिफ्टीन तक सोलह नंबर होते हैं, इसलिए मैं सोलह आउटपुट कह रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो ये बेसिकली इस तरह से कनेक्ट होगा आपके हार्डवेयर पे। तो अगर ये नंबर रिप्रेजेंट करता है O colon zero slash zero, ये नंबर रिप्रेजेंट करता है O colon zero slash one, तो जब आप यहाँ पे वन ज़ीरो वन मूव करेंगे तो आपका O colon O colon zero slash zero क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। और यहाँ से आपकी मोटर वन कनेक्टेड है, मोटर टू ज़ीरो रहेगी, मोटर थ्री ऑन हो जाएगी। मोटर थ्री बेसिकली किस एड्रेस पे, O colon zero slash one पर। तो ये डायरेक्ट एक साथ आपका तीनों मोटरें ऑन हो गई, आपको एक एक लॉजिक नहीं बना पड़-, बनाना पड़ा, एक एक बिट में नहीं खेलना पड़ा, आपको डायरेक्ट पूरी फाइल आपने मूव कर ली। अब आपसे कोई कहे कि भाई मुझे सोलह मोटर हैं मेरे पास और मुझे एक साथ उनको कुछ, अ, कोई सीक्वेंस है ऑन ऑफ कराना है, शुरू की पांच मोटर हो सकती हैं ऑन करानी हो और उसके बाद की मोटर सारी ऑफ करानी हो, बिल्कुल आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जो भी आपको रिक्वायरमेंट है यहाँ पे डालिए, जिसको ऑन कराना है वन डालिए और जिसको ऑफ रखना है वहाँ पर जीरो रहने दीजिए और फुल वैल्यू को मूव करा दीजिए, ठीक है। अच्छा, अब ये तो बात क्लियर हो गई कि इन पर्टिकुलर पॉइंट का एड्रेस क्या होगा, लेकिन इस पूरे मॉड्यूल का भी एक एड्रेस होगा, है ना। इस पूरे मॉड्यूल का भी तो एक एड्रेस होगा। आप यहाँ पे O colon zero slash one लिख रहे हो ना, तो ये बेसिकली ये वाला जो मॉड्यूल है ये मॉड्यूल का एड्रेस है, ठीक है। ये अगर आपका ये, अ, किस जगह लगा हुआ है इस पे डिपेंड करता है। अगर आपका ये दूसरा मॉड्यूल है तो आप इसको इस्तेमाल कीजिएगा, है ना। तो अभी हमारा फर्स्ट मॉड्यूल हम ले रहे हैं, तो इस मॉड्यूल का नाम जो है वो है O colon zero dot zero, okay. O मतलब आउटपुट, ओ मतलब क्या होता है, आउटपुट होता है। जैसे यहाँ पे बी थ्री कोलन ज़ीरो लिखा हुआ है ना, तो बी थ्री में बी का मतलब क्या है, बाइनरी है, ये मेमोरी, ये मेमोरी वाली फाइल है। तो ये आपके पास अनलिमिटेड होती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये आप आराम से यूज़ कर सकते हो अपने हिसाब से। यहाँ पर आपके पास जिस मॉड्यूल के साथ आपको काम करना है उसका एड्रेस आपको सीक्वेंसर इंस्ट्रक्शन में देना पड़ता है। अभी उन चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगे। तो I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। तो सारा काम हम लोग इस वाले मॉड्यूल से करने वाले हैं। तो पहले आपने बटन दबाया, वन ज़ीरो वन मूव कर गया। सेकंड बार आप जब बटन दबाएंगे तो ज़ीरो वन ज़ीरो मूव कर जाएगा। फिर थर्ड बार आप जब बटन कराएंगे, बटन दबाएंगे तो वन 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 मूव करेगा। कहाँ पे मूव करेगा? यहीं पे मूव करेगा, यहाँ पे मूव कर जाएगा। जब आपने थर्ड बार बटन दबाया तो वन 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 आपका मूव कर जाएगा।
फिर अगर आप फोर्थ टाइम दबाएंगे तो वन वन ज़ीरो यहाँ पर मूव कर जाएगा। ठीक है, क्या कर जाएगा, वन वन ज़ीरो। ओके, तो इस तरह से ये मूव करता रहेगा। अब बात आती है इसके यूज़ की। पांचवी बार आप दबाएंगे तो क्या होगा, तो फिफ्थ बार अगर आप दबाएंगे तो आपका क्या मूव हो जाएगा बताइए। पांचवी बार आप जब दबाएंगे तो आपका फिर से वन ज़ीरो वन मूव हो जाएगा। I hope this concept is clear to you. यही कॉन्सेप्ट हम सीक्वेंसर इंस्ट्रक्शन में यूज़ करते हैं। ठीक है, क्लियर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसको आप बताइए, लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, जो भी आपके दोस्त हैं इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से, आ, जिनको इस वीडियो से हेल्प मिल सकती है। अब मैं कुछ आपको अपने नए ऐप के बारे में बताने वाला हूँ। Vidya Trans का जो ऐप है my school, वो लॉन्च हो चुका है। तो ये ऐप आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप हमने क्यों लॉन्च किया, क्योंकि हम चाहते थे ईजिली आप इन कोर्सेज को एक्सेस कर पाएँ। तो आप प्ले स्टोर पर जाएंगे, my school app type करेंगे, इस तरह का सिंबल आएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक भी दे दूंगा इसकी। तो यहाँ पे जैसे आप जाएंगे तो फिर आपके पास वेबसाइट कोड डालने को आएगा, तो आप ये वेबसाइट कोड डाल दीजिएगा, हमारे सारे कोर्स वहाँ पे ओपन हो जाएंगे। तो यहाँ से आप हमारे जो सारे कोर्सेज हैं उनको ज्वाइन भी कर पाएंगे। ठीक है, तो ये देखिए, ये बेसिक टू इंटरमीडिएट हमारा कोर्स है। ये उन लोगों के लिए है जो एंड्रॉयड ऐप पर ही सीखना चाहते हैं, उनके पास लैपटॉप नहीं है और बिल्कुल बेसिक से सीखना चाहते हैं, तो अपने एंड्रॉयड ऐप पे ही वो प्रैक्टिस कर सकते हैं पीएलसी प्रोग्रामिंग की। सेकंड कोर्स जो है पीएलसी कोर्स फॉर प्रोफेशनल्स, ये उन लोगों के लिए है जो एलन ब्रैडली पीएलसी पर प्रोग्रामिंग सीखना चाहते हैं। इस कोर्स में हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों पे बताया मैंने, हार्डवेयर पे ही प्रैक्टिकल करके आपके दिखाया है। ये वीडियो भी आपका पीएलसी कोर्स फॉर प्रोफेशनल का पार्ट है। बाई बोथ कोर्स, आप दोनों कोर्स भी ले सकते हैं एक साथ। और जो थर्ड कोर्स जो है हमारा वो सीमेंस टीआईए पोर्टल पे लॉन्च हुआ है, वो भी आप देख सकते हैं। अभी इस ऐप में मैं कुछ रीडिंग मटेरियल भी ऐड करूंगा तो उसका भी बेनिफिट आपको मिल जाएगा। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप ज़रूर इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। पूरी कंटिन्यूटी जो थी अब हम फिर से बनाते हैं एक बार। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे देखिए, ये जो बाइनरी वाला पार्ट था, बाइनरी वाले पार्ट था, मैंने इसमें डेटा डाल दिया था और यही मुझे आउटपुट पे मूव करना था। अब अब इस इंस्ट्रक्शन को देखें तो इसमें मैं आपको बताऊंगा किन किन चीज़ों पे आपको गौर करना है। तो सबसे पहले आप गौर कीजिएगा फाइल पे, फिर डेस्टिनेशन पे, लेंथ पे और पोजीशन पे। इन चार चीज़ों पे आप गौर कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें।
तो फाइल की अगर हम बात करें तो सबसे पहले आपका प्रोसीजर में क्या था कि पहले हम फाइल बनाएं और जो जो डेटा हमें मूव कराना है वो इस फाइल में सेव करें। तो इस फाइल को आपने क्या एड्रेस दिया, हैश लगाया और इसको एड्रेस दिया बी थ्री कोलन ज़ीरो, ये आपने एड्रेस दिया, ठीक है, बी थ्री कोलन ज़ीरो। जब आपने यहाँ पे हैश लगा दिया, जब आपने ये हैश यहाँ पे लगा दिया तो इसका मतलब क्या है, केवल आपका इस फाइल से काम नहीं चलेगा। देखो इस फाइल से काम नहीं चलेगा क्योंकि डेटा जो है वो, वो कम से कम चार फाइल में स्टोर होगा आपकी, ठीक है। क्योंकि आप देख रहे हो आपके पास क्या क्या है, आपके पास 101 है, ये आपके one two three four, four stage data है आपके पास, फोर ऑपरेशन परफॉर्म होने हैं आपके पास, ठीक है। तो आपको क्या लेना पड़ेगा, चार फाइल लेनी पड़ेंगी, वन टू थ्री फोर। तो जितनी फाइल आपको बनानी है उतना आप फिर नंबर लिख देते हो लेंथ में, ठीक है। तो यहाँ पे आपने सबसे पहले फाइल लिखी और हैश लगाया, बी थ्री कोलन जीरो लगाया। हैश का मतलब ये है अभी आपको इसके आगे और भी फाइल चाहिए, कितनी फाइल चाहिए ये आप लेंथ में लिखते हो। तो लेंथ में आपने लिख दिया इसके आगे अब मुझे चार फाइल और चाहिए, ठीक है। तो आपकी चार फाइल और क्रिएट हो गई अपने आप सॉफ्टवेयर के अंदर, B three colon one, B three colon two, B three colon three, B three colon four. जैसे ये चार फाइल क्रिएट हो गई, उसके बाद जैसे ही इससे जो कनेक्टेड स्विच है, यहाँ पे स्विचेस कनेक्ट रहेंगे आपके, ठीक है। तो अभी आपकी पोजीशन ज़ीरो पर है, ये है आपकी पोजीशंस। तो ये आपकी नंबर ज़ीरो पोजीशन है, ये आपकी नंबर वन पोजीशन है, ये टू है, ये थ्री है और फोर है। इसके बाद आप बटन दबाएंगे तो आपका रीसेट हो जाएगा और फिर से आप कहाँ पर आएंगे, ज़ीरो पे नहीं आएंगे, आप वन पे आएंगे। अब शुरुआत वन से होगी, तो सबसे पहले आप ज़ीरो पे होंगे, जैसे आप बटन प्रेस करेंगे आप वन ज़ीरो वन पे आएंगे और ये डेटा आपका कहाँ जाएगा, आउटपुट की फाइल में। आउटपुट की फाइल है आपका डेस्टिनेशन, जहां पर आपको भेजना है। तो डेस्टिनेशन में आप डालेंगे, डेस्टिनेशन में आप डालेंगे जहां पर इन, इन नंबर्स को आपको भेजना है, तो वहां पे आप डालेंगे आउटपुट की file O colon zero dot zero. ये क्या है, बेसिकली पूरा का पूरा मॉड्यूल है, इसका एड्रेस है यहाँ पे आपने डाल दिया और जिस पोजीशन पे आप चल रहे हैं वो यहाँ पे शो करेगा। तो अभी आप अगर ज़ीरो पर हैं तो आप ज़ीरो शो करेगा। जैसे आप एक बार बटन को प्रेस करेंगे और छोड़ देंगे तो आपका कहाँ चले जाएंगे हम, वन पे चले जाएंगे, तो पोजीशन पे वन आ जाएगा। और ये डेटा जो है वो आपका डेस्टिनेशन पर मूव कर जाएगा। फिर यहाँ पर आ गए, फिर दोबारा बटन दबाएंगे तो ये डेटा मूव कर जाएगा, उसके बाद ये डेटा मूव कर जाएगा और फिर ये डेटा मूव कर जाएगा। फिर जब आप पांचवी बार दबाएंगे फिर लौट के आप वन ज़ीरो वन पे आ जाएंगे, ठीक है। तो यही आपका प्रोसीजर चलता रहेगा। मैंने आपको बताया सीक्वेंसर रेजिस्टेंस, सीक्वेंसर इंस्ट्रक्शन का यूज़ ही इस वजह से है ताकि आप रिपीटेड टास्क कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं एक एग्जाम्पल लिया है और इस एग्जाम्पल में मैंने क्या करा, पहले इनपुट को मैंने ऑफ से ऑन कराया था और फिर मैंने ऑफ करा दिया। तो सबसे पहले मैंने इसे ऑफ से ऑन कराया और फिर इसे ऑफ करा दिया। जब मैंने एक बार इसको ये जो पल्स दी है, ये वन वाली ऑन ऑफ से ऑन वाली, तब मेरा एक डेटा यहाँ पर ये वाला जो है वो देख रहे होंगे आप, यहाँ से यहाँ मूव कर चुका है, ये देखिए कर गया, वन ज़ीरो वन हो गया, ठीक है। अगर आप दोबारा प्रेस करेंगे तो फिर से ये वाला डेटा आपका मूव कर जाएगा। I hope अब आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। इतना आपको अब करना है और ये चीज़ अब मैं आपको सॉफ्टवेयर पे बताने वाला हूँ। उससे पहले एक चीज़ और रह गई जो कि है मास्क का कॉन्सेप्ट। अभी आपके दो चीज़ें रह रही हैं, कंट्रोल मैं आपको बताऊंगा सॉफ्टवेयर पर, मास्क में बता देता हूं आपको मास्क क्या है। यहाँ पे आपने देखा कि मैंने आपको बताया कि आप एक साथ सिक्सटीन बिट का भी इस्तेमाल कर सकते थे, है ना, एक साथ सिक्सटीन बिट का पूरे का भी इस्तेमाल कर सकते थे, पूरी फाइल भेज सकते थे एक साथ। यहाँ पे भी कुछ डालना होता तो डाल सकते थे आप, लेकिन अभी आपके पास केवल तीन मोटर हैं, है ना, तीन मोटर हैं आपके पास। एक यहाँ अटैच है, मोटर वन है, एक मोटर टू है और एक मोटर थ्री है। तीन मोटर हैं आपके पास। अब ये तीन मोटर ही हैं, बाकी ये इन इन आउटपुट मॉड्यूल पर कुछ नहीं कनेक्ट, ठीक है, यहाँ पर कुछ नहीं है, ये खाली है, ठीक है। तो आपका जब भी कोई कुछ बिट्स का नो यूज़ होता है, कोई यूज़ नहीं होता, तो उनको हम क्या करते हैं, खाली छोड़ देते हैं। तो यहाँ पर केवल इन बिट्स का यूज़ है और इन सारी बिट का कोई यूज़ नहीं है। तो एक मास्किंग का कॉन्सेप्ट यूज़ होता है कि आप बता दो पहले कि कौन-कौन सी बिट आप यूज़ करने वाले हो, कौन-कौन सी बिट आप यूज़ नहीं करने वाले होते हो। तो जो जो बिट आप यूज़ करने वाले होते हो उसके ऊपर आप लगा देते हो वन वन वन, बाकी जो जो बिट आप यूज़ नहीं करने वाले होते हो उसके ऊपर आप ज़ीरो लगा देते हो।
ठीक है, तो ये आपका ज़ीरो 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 कहाँ तक चलता है, पंद्रह तक। ठीक है, ये आपका आप करते हो। तो मान लीजिए आप वन टू थ्री ये यूज़ करने वाले थे तो आपने वन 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 लगा दिया, और जो यूज़ नहीं करने वाले थे वहाँ पे ज़ीरो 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 लगा दिया। अब आप क्या करते हो, ये जो चीज़ है ये आपका मास्किंग का नंबर होता है जो यहाँ पर पड़ा हुआ है। लेकिन यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये नंबर आपका ये वाला नंबर तो है नहीं, क्योंकि ये नंबर जो है वो बाइनरी में है और जो अभी हम देखने वाले हैं वो नंबर है हेक्साडेसिमल में। जो अभी ये नंबर जो है वो हेक्साडेसिमल में है। तो आपको बस केवल बाइनरी टू हेक्साडेसिमल कन्वर्जन आना चाहिए। ठीक है, तो बाइनरी टू हेक्साडेसिमल कन्वर्जन जो है वो ज़्यादा टफ नहीं है। वो क्या होता है मैं बताता हूँ आपको। बाइनरी टू हेक्साडेसिमल जब कन्वर्जन कर रहा है तो चार चार के आप पेयर बनाओ, इसको आप डेसिमल में कन्वर्ट करो। डेसिमल में कन्वर्ट आपने किया तो वन के ऊपर लिखो टू की पावर ज़ीरो प्लस टू की पावर वन, जहाँ जहाँ वन है उनको आप ऐड कर लो, टू की पावर टू प्लस ज़ीरो के ज़ीरो के ऊपर कुछ काउंट नहीं होगा। जो जो वन वन के हैं उन वहाँ से स्टार्ट कर दो, टू की पावर ज़ीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, और इनको ऐड कर लो। कितना आ गया, फोर और टू सिक्स सेवन, तो सेवन आया आपका। और बाकी ज़ीरो का कोई मतलब नहीं है, इसके आगे बस ज़ीरो ज़ीरो लग जाएंगे, है ना, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। क्योंकि अब ये नंबर हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट हो गया तो इसके आगे एच लगा दो। ठीक है, हेक्साडेसिमल और डेसिमल में क्या अंतर है देखिए, यहाँ पर डेसिमल नंबर में क्या होता है, ज़ीरो टू नाइन आपका होगा, उसके बाद one zero one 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 two one three one four one five हो जाएगा। लेकिन हेक्साडेसिमल में क्या होता है, नौ तक है तो, तो ठीक है, उसके बाद ये दस को ए बताने लगते हैं, वन वन को बी बताने लगते हैं, वन टू को सी, वन थ्री को डी, वन फोर को ई, वन फाइव को एफ। ठीक है, तो जब भी आपके पास क्या था, वन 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 था, ये था आपके पास, तो आपने जस्ट इसको क्या कर दिया, सेवन लिखा और इसके आगे एच लगा दिया, ये आपका हेक्साडेसिमल नंबर बन गया। लेकिन आपके पास अगर ये होता तो इन केस, तो आप क्या लिखते, सी एच। ठीक है, अब यहाँ पे आपके पास अगर ये होता, मान लीजिए आपको ये दोनों बिट इस्तेमाल करनी होती, वन वन, ये दोनों बिट इस्तेमाल करनी होती, वन वन ज़ीरो ज़ीरो ये दोनों करनी होती, वन वन, और ये दोनों नहीं करनी होती, तो आप इसको क्या लिखते हेक्साडेसिमल में, सी और उसके आगे एच लगा देते। ठीक है दोस्तों, अगर कोई डाउट है तो पूछ सकते हो, हमेशा कमेंट सेक्शन खुला रहता है, आप पूछ सकते हो, उसमें अप्रिशिएट कर सकते हो अगर आपको ये लेक्चर पसंद आ रहे हैं। हमें काफ़ी अच्छा लगता है आपके अच्छे कमेंट देख के और काफ़ी मोटिवेशन मिलता है उससे, और उसी वजह से हम लोग लेक्चर बनाते रहते हैं। ठीक है, तो वो आप करते रहें, जो भी आपके रिव्यूज़ हैं वो आप ज़रूर डालते रहें, उससे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है।
ठीक है, इतना काम हो गया। अब हम इसको सॉफ्टवेयर पे देखेंगे। ठीक है, अब आप हम लोग सॉफ्टवेयर की तरफ चलेंगे। Thank you very much.